हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब स्वागत है मेरे यूटूब चैनल लाइफ केर मेडिसीन में तो चलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और लाइफ चेर कमेंट करना ना भूले आज की वीडियो में हम बात करेंगे तो वलकम OD500 टैबलेट के बारे में और जानेंगे इसके ड्रग, कमपनी, प्राइफ और साथ ही इसके यूजेश, साइड इफेक्ट और डोस के बारे में और साथ ही मैं आपका रिस्पॉनसिबल फार्मसिस्ट दूँगा आपको कुछ जरूरी जानकारी जिसका आपका जानना बहुत ही ज़रूरी है तो चलिए शुरू करते है वलकम OD500 टैबलेट में जो ड्रग है वो है दिवल प्रोक्स सस्टेन रिलीज जिसकी मातरा है 500 mg और इसे मैनुफेक्टरिंग करती है मेरिल फार्मर प्राइवेट लिमेटेड नामक कमपनी और इसे मार्केटिंग करती है अलकेम लेबरेटरी इसकी जो करेंट मार्केट प्राइस चल रही है वो 171 रुपे 10 गोली के है चलिए जानते हैं इसकी यूजिस के बारे में वलकम ओडी 500 टेबलेट का इस्तेमाल मिरगी, दोरा पढ़ना, तेज सरदर और बाइपोलर डिसॉडर जैसी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है बाइपोलर डिसॉडर वो होता है जिसमें पेशेंट का मूड जो है वो हर वक्त चेंज होते रहता है चलिए बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में वलकम ओडी 500 टेबलेट से साइड इफेक्ट होने कर पेशेंट को सर में दड़, चक्कराना, दुंदलापन, कमजोरी, पेट में दड़, इनफेक्शन, जी मचलाना, उल्टी, ज्यादा नीन दाना, बालों का जहरना, वजन बढ़ना, और जुलाप, टीमर, वजन का घटना जैसी समस्या हो सकती है ये सारी साइड इफेक्ट जो है, वो समय के साथ अपने आप ठीक हो जाती है, फिर भी आपको अगर ज़्यादा समस्या हो तो एक बार अपने डॉक्टर से जरूर समपक करें और इसकी जो डोज है, वो डॉक्टर पेशेंट की कंडिशन के हिसाब से ही रखते है चलिए जानते हैं कुछ जरूरी जानकारी है वेलकम ओडी 500 टेबलेट को रोज लेना जरूरी है, इसकी डोज मिस होने पर पेशेंट को दोरह पढ़ने जैसी समस्या हो सकती है इस दवा को खाने से पहले या खाने के बाद भी लिया जा सकता है, पर बहतर है कि आप इसे खाने के बाद ही ले आप हमेशा एक ही ब्रेंड की दवा का इस्तमाल करिए और हमेशा इसकी कुछ डोज अपने पास अवेलेबल रखिए इस दवा से आपको चक्कर आना या ज्यादा नींद आने जैसी समस्या हो सकती है इसलिए ड्राइविंग या ज्यादा ध्यान देने वाले कामों से बचें ये दवा लेने के बाद आप हमेशा अपने वजन की जाच कराते रहें डॉक्टर से हमेशा चेक अप कराते रहें इससे पता चलेगा कि दवा किस फ्रकार आपके सरीर पर काम कर रही है अगर आपको आखों में और तवचा पर फीलापन दिख रहा है पिसाब करन गाड़ा हो रहा है पेट में दर्ध हो रहा है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपड़ करिए बिना डॉक्टर के सलाह कि ये दवा बंद ना करें दोस्तो ये है कुछ हेल्दी टिप्स आपको हर रोज योगा करना चाहिए अच्छी नीन लेना चाहिए मोबाइल और लैप्टॉप और टीवी को कम देखें